CCS University ने आज 20 तारीख को अपनी Official Website पर कुछ नोटिस डाले हैं, जिसमें से एक नोटिस है जो सबसे पहले नंबर पे है और इन्होंने जो डाला है उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इसमें लिखा है related to WinterVacation from dated 26 दिसंबर से 1 जनवरी तक जो शीतकालीन अवकाश है वो प्रारंभ हो जाएगा यूनिवर्सिटी का, मतलब कॉलेज में जो भी आप पढ़ते हो उसमें पढ़ाई का कार्य बंद हो जाएगा, मतलब पढ़ाई नहीं चलेगी इस टाइम पीरियड के दौरान। अगर आपके परीक्षा है, परीक्षा हो सकती है, और जैसे 30 तारीख से पेपर आप सबको पता ही है, कुछ बच्चों के 30 से हैं, कुछ के बाद में हैं, फिर 1 तारीख से, कुछ के 2 तारीख से। तो इसके बीच में लिखा हुआ यही है इसमें कि माननीय कुलपति जी के आदेशानुसार विश्वविद्यालय परिसर एवं समस्त संबद्ध महाविद्यालय संस्थानों में, मतलब कैंपस की भी बात कर रहे हैं और कॉलेज की भी ये बात कर रहे हैं, सभी में शीतकालीन अवकाश दिनांक 26 से 1 जनवरी 2024 तक घोषित किया जाता है। इस टाइम पीरियड में महाविद्यालय संस्थानों में शिक्षण कार्य स्थगित रहेगा। ठीक है, मतलब पढ़ाई का कार्य नहीं चलेगा। विश्वविद्यालय द्वारा घोषित परीक्षा में संलिप्त शिक्षकों को महाविद्यालय के प्राचार्य प्राचार्य की स्वीकृति पर प्रतिकर अवकाश विश्वविद्यालय नियमानुसार अनुमन्य होगा। जो भी यूनिवर्सिटी जो है अवकाश वगैरह करेगी इस टाइम पीरियड के दौरान, मतलब कुल मिला के आप इतना समझो कि फैकल्टी के लिए अगर यूनिवर्सिटी डिसाइड कर दे कि आपको आना है तो आपको फिर आना पड़ेगा। ठीक है, ये फैकल्टी के लिए है, ना कि स्टूडेंट के लिए जो पढ़ाई कर रहे हैं। पढ़ाई इसके बीच में स्थगित रहेगी और अगर आपका पेपर वगैरह तो पेपर वैसे ही चलेंगे। बाकी कोई अगर पोस्टपोन होने की डेट से कोई अपडेट आएगी तो ज़रूर से सूचित हम कर देंगे। और हमें ऐसा लग रहा है कि 26 तारीख तक अगर एडमिट कार्ड ऐसे ही दिक्कत करते रहे कि नहीं आए जिस तरीके से अभी कर रहे हैं, तो निश्चित रूप से 30 तारीख से जो पेपर है वो जो है पोस्टपोन होने की संभावनाएँ बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और नोटिस जल्दी ही फिर जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, तो जो भी अपडेट रहेगी हर रोज़ शाम को 8 बजे Live Session करते हैं तो उसमें सब कुछ क्लियर हम करते हैं। कभी भी कोई सवाल, कोई डाउट, कोई क्वेरी हो, शाम को 8 बजे Live Session Join कर लेना। धन्यवाद।